नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं BHU Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज एक बहुत ही सरप्राइजिंग बात बताने वाला हूं। CUET को जब पहली बार लाया गया था, या फिर यूं कहो कि CUET पे जब पहली बार चर्चा होना शुरू हुआ था, तो हमारे देश के जितने भी केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं इनके लिए ही बात हुई थी। 2022 में सबसे पहले इसको इंप्लीमेंट किया गया, लेकिन जो इस पे विचार विमर्श चल रहा था वो पिछले कई सालों से चल रहा था। यूजीसी के नए नए चेयरमैन बनाए गए थे एमजे कुमार जी, उनके आने के बाद न्यू एजुकेशन पॉलिसी और साथ ही साथ CUET पे बहुत तेजी से बातें हुई, और CUET पे इतनी तेज बातें हुई कि CUET को 2022 में पहली बार इंप्लीमेंट कर दिया गया। और इतनी जल्दबाजी की वजह से प्रॉपर सिलेबस, प्रॉपर एग्जाम और एडमिशन में डिले देखने को मिला। बच्चे बहुत परेशान हुए। इतना ही नहीं, यूनिवर्सिटीज ने इसका खुलकर विरोध किया। कुछ यूनिवर्सिटीज ने तो बहुत ज़्यादा। DU का न्यूज़ 2022 में आप जाके चेक करना, पूरे स्टार्टिंग में वो ट्रेंड में रहा, क्योंकि DU का जो एडमिशन प्रोसेस था वो था मेरिट बेसिस पे, यानी 12वीं में आपका जो परसेंटेज आएगा उसी की बेसिस पे DU में जो कोर्सेज रन करते हैं उसमें आपको एडमिशन दिया जाएगा। लेकिन अब CUET आने की वजह से आपके पास एक ऐसा प्लेटफॉर्म होगा, एक ऐसा सिंगल प्लेटफॉर्म होगा, एक ऐसा सिंगल गेटवे होगा एडमिशन का कि एक पेपर दोगे और आपको भारत के विभिन्न विश्वविद्यालयों में एडमिशन का जो है एक मिल जाएगा अपॉर्चुनिटी। आज ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटीज जो हैं वो CUET को नापसंद कर रही हैं और वो CUET से बाहर जा रही हैं, जिसमें आपको सबसे पहला नाम कुछ न्यूज में भी पढ़ने को मिला होगा और वो है JMI, जामिया मिलिया इस्लामिया जो यूनिवर्सिटी दिल्ली में है। इन्होंने अपने आप को 2022 में तो रखा लेकिन 23 में बाहर कर लिया। इनका कई सारा रीजन है। पहला यह है कि एडमिशन में डिले हो रहा है, दूसरा यह है कि इनको सिलेबस भी पसंद नहीं आ रहा है, इनकी कुछ ऐसे कोर्सेज है, खैर इन्होंने ऑफिशियली बचने के लिए अलग रीजन दिया है। इनका रीजन ये है कि हमारे यहाँ जो कोर्स रन कर रहा है उसका एडमिशन प्रोसेस थोड़ा डिफरेंट है और ये चीज़ें CUET फुलफिल नहीं कर पाएंगे। वैसे मैं आपको बता दूं कि C U, CUET का जो एडमिशन प्रोसेस है वो वाकई बहुत ही ज़्यादा क्या है, एक तरह से कॉम्प्लेक्स फॉर्म में है, जबकि CUET का आना अपने आप में क्या था, एक इजी प्लेटफॉर्म देना था कि बच्चों को इतना कैलकुलेशन ना करना पड़े कि हाँ मुझे ये सेक्शन चूज करना पड़ेगा, मुझे ये सेक्शन चूज करना पड़ेगा, फिर उसके बाद उन्हें फॉर्म भरने का पैसा देना है, फिर उस यूनिवर्सिटीज़ के रजिस्ट्रेशन का पैसा देना है, कहीं कहीं पे उनको ऑलरेडी पेड क्लास, मतलब बहुत सारे पेमेंट गेटवे हैं इनके पास, अलग-अलग सेक्शन पे पेमेंट इनको देना है, तो पैसे का भी लॉस है और जो एग्जाम का सिलेबस है वो भी एक तरह से इतना वैरायटी उसमें दे दिया है कि बच्चे बहुत कंफ्यूज हैं। अपने आप में CUET का बस पैटर्न समझ लेना एक कोर्स के बराबर है।
आज का ये वीडियो जो मेन मैसेज है, जो कोर मैसेज है, वो आप ध्यान से सुन लो, क्योंकि बाकी मेरी बातें इतनी ज्यादा हैं कि एक वीडियो में कंप्लीट हो नहीं पाएंगी। बच्चों की इंक्वायरीज भी लगातार मेरे पास आ रही हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वो ये है कि JMI ने अपने आप को अलग कर लिया है। इस बात की पुष्टि मैंने इंडियन एक्सप्रेस आर्टिकल से देखा, फिर CUET का जो ऑफिशियल वेबसाइट है C U T Samarth dot A C dot in पे, उस पर जाकर चेक किया तो वहां पे भी JMI का नाम नहीं है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज के लिस्ट में। लगभग 42 यूनिवर्सिटीज वहां पे दिखाई दे रहे हैं, बाकी बहुत सारे प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं, एडेड है, डीम्ड यूनिवर्सिटीज हैं, लेकिन JMI मुझे उसमें नहीं दिखा। AMU उसमें मुझे दिखा, लेकिन AMU का भी बीते दिन मुझे एक नोटिस मिला, एक आर्टिकल मिला, न्यूज एजेंसीज के ही थ्रू मिला, उसमें ये मेंशन था कि AMU भी अपने आप को बाहर कर रहा है। लेकिन AMU ने एक बात वहां पे रखी है कि हम अपने कुछ कोर्सेज जो हैं वो CUET के थ्रू ही रखेंगे, यानी जो उनके मेजर एडमिशन कोर्सेज हैं, मेजर सीट वाले कोर्सेज जो हैं, जैसे बीए है, बीएससी है, बीवॉक है, ये तीन कोर्सेज तो उनके अभी भी है, मुझे जो ऑफिशियल वेबसाइट है CUET का उस पर नजर आ रहा है, लेकिन इनके जो बाकी कोर्सेज हैं वो यहां नहीं है। खैर, इन्होंने जो JMI है उन्होंने अपने यहाँ रीजन CUET ना एक्सेप्ट करने का जो दिया है वो दिया है डिप्लोमा कोर्सेज के बाद, क्योंकि डिप्लोमा कोर्सेज जो है वो हर यूनिवर्सिटीज में रन करता है। देखो यहाँ पे एक पॉलिटिकल एजेंडा है, इसको समझना और समझाना थोड़ा सा आ, मेरे लिए आ, एक तरह से क्या है, हार्ड है, बहुत इजीली मैं नहीं समझा पाऊंगा और आप समझ भी नहीं पाओगे, समझ रहे हो मेरी बात। तो मैं किसी वीडियो में डिस्कस करूंगा कि CUET से पॉलिटिकल एजेंडा कैसे यहां पर रिलेट हो रहा है, क्यों कुछ यूनिवर्सिटीज से बाहर जाना चाहती हैं, क्योंकि ये वीडियो अभी मैं JMI और AMU तक ही सीमित रखना चाह रहा हूं, मेरा टाइम ड्यूरेशन बहुत बढ़ जाएगा, फिर आप देखोगे नहीं। हाँ, लेकिन मेरे जो कमिंग वीडियोज हैं वो CUET के ऊपर बहुत ज़्यादा रहेगा, एजुकेशन सेक्टर पे बातें हमारी होती रहेंगी। साथ ही साथ बच्चों के जो मुझे एक जेन्युइन कमेंट मिला वो मिला कि सर हम लोग यूनिवर्सिटी कैसे चूज करें, या बारहवीं के जस्ट बाद हमें कौन कौन से कोर्सेज ऑफर किए जा रहे हैं CUET के थ्रू। तो ये तमाम बातें मैं कमिंग वीडियोज में डिस्कस करूंगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर ले। BHU Pathshala पे कोर्स रन कर रहा है ओनली नौ सौ निन्यानवे रुपए में। आपको कोर्स ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन में एक नंबर है, उस पर कॉल करिए और आप BHU Pathshala का कोर्स ज्वाइन करिए। ठीक है, मुस्कुराते रहें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Please everyone do like and do share, subscribe this channel, like this video. Har Har Mahadev.